पिछले साल 1138 लोग Karachi में मर गए बंदूकों से और अननेचुरल डेथ्स जिनकी सिर्फ टारगेट Killing के हवाले से हुई, सारी सियासी जमातों के लोग थे। इस अभी आज पिछले 24 घंटे में, पिछले 48 घंटे में 60 लोग मर चुके हैं, ये भी एक नंबर है। लेकिन आप अगर इस तरह सोचें कि एक Karachi वाले ने एक छः साल की बच्ची जो Karachi में रहती थी उसे मार दिया, इतनी नफ़रत Karachi में ही थे, थे वो वो लड़काना से नहीं आए थे, रावलपिंडी से नहीं आए थे, वो Karachi के ही थे। ये नहीं कि वहाँ से लोग आगे कर सकते हैं, मकसद ये कि आपके शहर के थे। आपके शहर में इस वक्त इतनी नफ़रत है कि अगर हम लोग फ़ोन लाइंस खोलेंगे तो हमें अगर कुछ पश्तून कॉल करते हैं तो वो उर्दू स्पीकर्स के हवाले से कहेंगे ये जड़ है सारी प्रॉब्लम की, और अगर उर्दू स्पीकर कॉल करेंगे तो कहेंगे जी वो लोग, हम लोग, वो लोग। Karachi वाला कोई चीज़ नहीं है, पाकिस्तानी तो दूर की बात है। It's a difference, एक एक स्प्लिट है। एक आप ऑफिस आते हुए चार पश्तून एक रिक्शे में बैठे हुए घर जाने की कोशिश कर रहे थे और उनकी शक्ल जो थी वो इस तरह थी जैसे वो पता नहीं किस जंग के मैदान के अंदर से गुजर रहे हैं और अभी ड्रोन अटैक होने वाला है। इसी तरह चार मुहाजिर Karachi के किसी और कोने में होंगे जिनको मैंने नहीं देखा, जो कि वहाँ से गुजर रहे होंगे जहाँ पे पठान मेजॉरिटी है, पश्तून मेजॉरिटी है, उनकी भी आंखें फटी हुई होंगी, वो ये सोच रहे होंगे हमारे साथ पता नहीं क्या हो जाएगा, कौन रोक लेगा, क्या कर देगा। रेंजर से आप अलग डरें, वो भी लोगों को गोलियाँ मारने में शौक़ रखते हैं। हैदर वहीद, ये नफ़रत है ना, नफ़रत की बेसिस पे सब कुछ होता है। आपके ख्याल में इसलिए इसलिए कि ये टर्फ है, टर्फ अगर उनकी बढ़ती है तो मेरी ऑटोमेटिकली कम होती है,
मैं थोड़ा सा मोइज़ आपसे डिसएग्री करूँगा। आप I think pre suppose कर रहे हैं कि नफ़रतें हैं और फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ उनको एक्सप्लॉइट करती हैं। मेरे ख़्याल से नफ़रतें नहीं थीं, डिफरेंसेस थे, डेफिनेटली इनकम्पैटिबिलिटीज़ थीं, लेकिन नफ़रतें जो हैं उनके लिए मैं सरासर जो है ब्लेम करूँगा ना कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को बट वेस्टेड इंटरेस्ट्स को, जो मेरे ख़्याल से इन डिफरेंसेस को और इनकम्पैटिबिलिटीज़ को एक अलग ही लेवल पे ले जाते हैं। मेरे ख़्याल से एक आम पश्तून जो है वो एक आम उर्दू स्पीकर से नफ़रत नहीं करता। डेफिनेटली वो उसको अपने से अलग समझता होगा, वोट वो उसको नहीं देगा, बेटी उसके घर पे नहीं देगा, वो तो मैं बिल्कुल मान सकता हूँ। लेकिन नफ़रत एक बहुत बड़ा वर्ड है और वो नफ़रत जो है वो उस वक्त तब्दील हो जाती है जब एक मुनज़्ज़म तरीके से आपको कुछ जो है सिखाया पढ़ाया जाए और फिर मेरे ख़्याल से और फिर पढ़ा सिखाया सिखाया पढ़ाया जाता है तो फिर ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको देखने को मिलती हैं और फिर रिएक्शन का रिएक्शन और उसका रिएक्शन एंड फिर you know things are out of control.
या आपको देखने को मिले।
तो ये जो नफ़रत है मेरे ख़्याल से वो एक तो बहुत ही ऑल एनकम्पसिंग नहीं है और ना ऑल एनकम्पसिंग फैलाने की ज़रूरत होती है। चंद एलिमेंट्स में ही वो नफ़रतें अगर हो जाएं तो जंगजू जो होता है element at the end of the day it takes care of business after that.
सारी बड़ी सियासी जमातें इस वक्त MQM और एएनपी की एलिजिडली दोस्ती है और सारी बड़ी सियासी जमातें ये कह रही हैं कि ये साजिश है।
और साजिश इस तरह की है कि लड़वाया जाना चाह रहा है। और हैदर वहीद, अगर आप ये मानने को तैयार, सही है, हम भी मानने को तैयार हैं, लेकिन आप ये मानने को तैयार हैं Karachi के लोग जो हैं वो ऐसी चिड़िया चूंटियाँ हैं जो आप बंदूक जो है टेस्ट करते हुए चार पांच मार दें।
ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है।
ये अगर ये अगर लड़ाने की कोशिश है और ये मासूम लोग जो मर रहे हैं, अक्सरियत जो मासूम है, ये जो पश्तून मर रहे हैं, जो मुहाजिर मर रहे हैं, जो उर्दू स्पीकर्स मर रहे हैं, जो सिंध के लोग मर रहे हैं, ये नंबर्स हैं, बस नंबर्स वन टू थ्री, तो उधर से वन टू थ्री, ये लोग मर रहे हैं Karachi में।
देखें, पहली बात यह कि यही मसला है कि हमें एक्चुअली कहना चाहिए पश्तून स्पीकिंग सिंधी या उर्दू स्पीकिंग सिंधी, और एक्चुअली जो है ये जो डिफरेंसेस जिसकी वजह से आपने इस तरह की कैटेगरीज बनाई वो एक बहुत बड़ा मसला है Karachi का। और Karachi आइट जो है वो मेरे ख़्याल से आइडेंटिटी उस तरह उभर के सामने नहीं आ पाई है इस मेल्टिंग पॉट में कि अगर आ जाती तो मेरे ख़्याल से हम कहाँ से कहाँ होते। लेकिन at the end of the day देखें, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ की ज़िम्मेदारी है वो हो सकता है कि एन पी और MQM को कभी कभी लड़ाने की भी साजिश होती है, शायद ये ना हो, लेकिन होती ज़रूर है। और इस रिफ्ट को एक्सप्लॉइट भी किया जाता है जाता है। लेकिन ये रिफ्ट है तो, और ये रिफ्ट वायलेंट रिफ्ट है, और ये ये Violance अगर एक्चुअली नहीं इन दोनों पार्टीज़ के माबैन होता तो फिर इसको एक्सप्लॉइट भी वायलेंटली नहीं किया जा सकता था।
पहले डंडों से लड़ते थे, अब बंदूकों से लड़ते हैं।
तो ये ज़िम्मेदारी जो है वो, और और मैं एक और बात बता दूं कि थियरीज़ की जहाँ तक जहाँ तक ताल्लुक़ है तो ये एक थियरी वाकई है कि ए एन पी और MQM को लड़वा के एक तीसरी पॉलिटिकल पार्टी है जिसका फ़ायदा है। तीसरी पॉलिटिकल पार्टी का लेकिन कुछ कहेंगे नुकसान भी है क्योंकि हुकूमत उसकी है यानी पीपल्स पार्टी की। तो बहुत लोग बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन एक बात तय है,
तीसरी मिलिट्री पार्टी का भी आप कह सकते हैं फ़ायदा। गैंग्स ऑफ Karachi की वो केबल याद है हैदर वहीद, इनके पास पच्चीस हज़ार बंदूकों वाले हैं, इनके पास पंद्रह हज़ार बंदूकों वाले हैं, इनके पास दस हज़ार बंदूकों वाले हैं, इनके पास रॉकेट लॉन्चर्स भी हैं।
देखें एंड में
ये सब पार्टीज़ के नाम थे,
एंड में मोइज़ होना मेरे ख़्याल से ये है कि Karachi में तकरीबन हर घर में अब असला होगा, और इसी तरह जो है अगर है नहीं तो जहाँ नहीं है वो भी अब सब लेने वाले हैं मेरे ख़्याल से।
अगर है नहीं ऑलरेडी।
और ज़रूरी नहीं है कि वो अब एग्रेसिवली यूज़ होगा, और ज़रूरी नहीं है कि उसके बदतरीन नताइज होंगे, हो सकता है बेहतर नताइज हों उससे, क्योंकि फिर अगले को भी पता होगा कि इसके पास असला है, who knows कि उसके क्या नताइज होंगे। लेकिन ये एक अच्छी बात नहीं because ये एक अनरेगुलेटेड तरीके से होगा और एक मजबूरी में होगा, तो बहरहाल इसके नताइज जो होंगे।
मेरे एक जानने वाले हैं, उन्होंने, अब मैं सियासी जमात का नाम नहीं लूँगा क्योंकि ये उनकी सुनी हुई भी है ऐसे, वो काफ़ी गुस्से वाले हैं, तो उनका गुस्सा जो है वो पिछले एक दो हफ्ते में काफ़ी ठंडा हो गया है क्योंकि उन्होंने एक दो हरकतें करने की कोशिश की है on the road that have backfired quite literally. एक दफ़ा कोई साहब ने उनको गाड़ी जो है उनकी दबा दी या उनकी गाड़ी के सामने उनकी गाड़ी आ गई, तो लड़ने के लिए उनकी गाड़ी के सामने जाके रोक दी और उनका ये आप कैसे गाड़ी चला रहे हैं। वो साहब उतरे, बंदूक निकाली, उनके सर पर रख दी और कहा आप जानते नहीं हैं मैं कौन हूँ। इसी तरह और फिर उन्होंने सुना दिया कि मैं जी फ़लाँ चीज़ का मैं ये लीडर हूँ या फिर मैं कारकुन हूँ या क्या हूँ। इसी तरह वो सी एन जी के पंप की लाइन में लगे हुए थे, काफ़ी लंबी थी, तो उनके सामने एक और साहब ने आके गाड़ी लगा दी, वो फिर उतरे। उन्होंने सोचा भाई क्या, क्यों, कैसे, हम सी एन जी डलवाना चाहते हैं, आप कौन होते हैं ये करने वाले। फिर बंदूक निकली, सर पे नहीं रखी गई इस दफ़ा, लेकिन बंदूक निकल आई और उन्होंने कहा आप जानते नहीं हैं मैं कौन हूँ। तो सब अगर कोई हैं तो ये मारते बीच में मासूम लोगों को क्यों है?
देखिए, मासूम लोग जो हैं वो तो एक मीन्स टू एन एंड बन जाते हैं ना इन सियासी मफादात और इन ऑब्जेक्टिव्स और इन गोल्स के लिए। लेकिन देखें अब ये जो डायनामिक Karachi में उभर रहा है ना, ये है डेंजरस। जिस तरह पीपल्स पार्टी को इवेंचुअली सिंध में MQM को एक पॉलिटिकल रियलिटी के तौर पे एक्सेप्ट करना पड़ा, कर चुके हैं अब तो, उसी तरह MQM को नहीं, वही मतलब सिंध में देखें, Karachi सिंध का कैपिटल है।
तस्लीम करना होगा। सिंध में नहीं किया, Karachi में किया, सिंध में भी करना होगा।
ए एन पी को उसी तरह तस्लीम MQM को भी करना होगा, लेकिन वो तस्लीम करवाने का अमल वायलेंटली होगा तो उसके बुरे नताइज होंगे। ये बैलेट के थ्रू तस्लीम अगर ए एन पी को करवाया जाए तो बेहतर है। इस वक्त नज़र ये आ रहा है कि MQM पे भी डेफिनेटली प्रेशर है, ए एन पी और पीपल्स पार्टी शायद दोनों से। तो MQM ऑब्वियसली क्योंकि अपनी टर्फ प्रोटेक्ट करना चाह रही है तो they may be obviously reacting in in a way that is you know perhaps you know adding to what is going on. लेकिन ये जो सारी पॉलिटिकल टर्फ बैटल है आपस में, ये इलेक्टोरली अगर हल हो, पॉलिटिकली अगर हल हो, तो सबका इसमें फ़ायदा है। और मैं कहता हूँ कि ये एक्चुअली जो है ये लॉ एंड ऑर्डर का इशू से पहले एक पॉलिटिकल इशू है।
पॉलिटिकल इशू पहले है, इसके ऊपर एक ब्रेक के बाद हम थोड़ी तफसील से बात करेंगे। पॉलिटिकल इशू पहले है, हैदर वहीद साहब कहते हैं। पॉलिटिकल इशू की वजह से ही सारी प्रॉब्लम तो नहीं है। ये पॉलिटिक्स हैदर वहीद का ख्याल ये है कि सॉल्व कर सकती है ये सब कुछ। मैं इससे कुछ हद तक अग्री करता हूँ, लेकिन सियासत की वजह से ही तो हम इस मैस में हैं। रेंजर्स, पुलिस, ये लोग काम क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि सियासत की वजह से हम लोग फंसे हुए हैं ना। हम सियासत करते हैं, पहले हम सियासत किया करते थे डंडे मार के यूनिवर्सिटीज़ के लिए, अब हम सियासत करते हैं गोलियां मार के मासूम लोगों को, क्योंकि हम नंबर्स गिनते हैं जी, दस मरे दस मरे, बीस मरे बीस मरे। ये इंसान हैं, Karachi के हैं, पाकिस्तानी हैं, अक्सरियत आप ह्यूमन बीइंग्स, और किसी के जानवरों को मारना भी मेरे ख्याल से गुनाह होता है विदाउट एनी रीज़न। और if you leave religion out of it, Kosovo के अंदर कोसोवो लिबरेशन आर्मी ने ये डिसाइड किया था कि जी ये सर्बियंस हमारे ऊपर बड़ा जुल्म कर रहे हैं, हमें इनसे बचना है। तो उनको किसी ने कह दिया था अमेरिकन जब आएंगे जब आके पंद्रह बीस हज़ार मरेंगे। तो कोसोवो लिबरेशन आर्मी निकली थी और ख़ुद से अपने पंद्रह बीस हज़ार लोग मार दिए थे ताकि अमेरिकन आके एयर स्ट्राइक कर लें। फिर क्लिंटन साहब ने नेटो की एयर स्ट्राइक्स भेज दी थी और वहाँ पे ब्लास्ट हो गई थी। तो बस Karachi के अंदर भी फिर कुछ इसी तरह हाल है कि जी लोग मारो मारो कुछ मिलेगा, इंसान तो फिर कोई चीज़ ही नहीं है। आप देख रहे हैं Siyasat Mana Hay, back with you after break.